आप इस समय देश की पहली एजुकेशनल ऑडियो वेबसाइट www.effortlessgk.com के ऑडियो सुन रहे हैं। एक वेबसाइट जिससे आपको प्यार हो जाए। अब आप गूगल प्ले स्टोर से एफर्टलेस जीके का मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऑडियो के ज़रिए आप फरवरी 2017 के पहले सप्ताह के करंट अफेयर्स के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अगर आपको एफर्टलेस जीके के वीडियोस पसंद आते हैं और आप आगे भी इस तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है, ये बिल्कुल फ्री है। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप अपने जीमेल अकाउंट से यूट्यूब के अंदर लॉगिन कर लें और जो वीडियो आप वॉच कर रहे हैं उसके नीचे एक छोटा सा लाल कलर का बटन है, उस पर लिखा हुआ है सब्सक्राइब, बस वहाँ पर क्लिक कर दें। सब्सक्राइब करने से जो भी वीडियोस आगे चैनल पर पोस्ट होंगे वो आपको मिलते रहेंगे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब शुरू करते हैं। नंबर वन, तीन फरवरी 2017 अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को झटका देते हुए सिएटल की एक अदालत ने उनके उस आदेश पर अस्थायी रोक लगा दी है जिसके तहत उन्होंने सात मुस्लिम देशों से लोगों की एंट्री पर प्रतिबंध लगा दिया था। अमेरिकी फेडरल जज न्यायाधीश जेम्स एल रॉबर्ट ने वॉशिंगटन राज्य के अटॉर्नी जनरल बॉब फर्गुसन के आग्रह पर यह आदेश दिया। जज ने कहा कि सरकार के तर्क के पीछे कोई सबूत नहीं है कि बैन किए गए देश के लोगों से देश को बचाने की जरूरत है। कोर्ट ने ट्रंप के इस आदेश को गैरकानूनी और असंवैधानिक करार दिया क्योंकि ये धर्म के आधार पर लोगों में भेदभाव करता है। ट्रंप ने एक कार्यकारी आदेश के जरिए अमेरिकी शरणार्थी प्रवेश कार्यक्रम पर 120 दिनों के लिए रोक लगा दी थी। सीरियाई शरणार्थियों के अमेरिका में प्रवेश पर अनिश्चितकालीन पाबंदी लगाई गई। वहीं Iraq, Syria, Iran, Libya, Somalia, Sudan और यमन से यहां आने वाले लोगों पर 90 दिन के लिए प्रतिबंध लगाया गया था। नंबर टू, तीन फरवरी 2017 को अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने मिसाइल परीक्षणों को लेकर ईरान के खिलाफ नए प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। अमेरिका ने दो दर्जन से अधिक ईरानी इकाइयों पर प्रतिबंध लगा दिए हैं। ट्रंप प्रशासन ने संकेत दिया था कि ईरान पर पहले से अधिक सख्त प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। ईरान ने एक बैलिस्टिक मिसाइल के परीक्षण की पुष्टि की है। हालांकि उसने परमाणु समझौते से संबंधित शर्तों के उल्लंघन से इनकार किया है। ट्रंप के राष्ट्रपति बनने के बाद ईरान ने पहली बार बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है। ईरान ने मिसाइल परीक्षण तेहरान से करीब 225 किलोमीटर पूर्व सेमनान इलाके में किया गया। इस मिसाइल की मारक क्षमता 600 मील है। ईरान का कहना है कि उसकी मिसाइलें संयुक्त राष्ट्र प्रस्तावों का उल्लंघन नहीं है क्योंकि वे सिर्फ रक्षा उद्देश्यों के लिए हैं तथा उनको परमाणु हथियार ले जाने के सक्षम नहीं बनाया गया है।
नंबर थ्री, केंद्रीय शहरी विकास मंत्रालय ने 3 फरवरी 2017 को अटल कायाकल्प एवं शहरी रूपांतरण मिशन के तहत अगले तीन वित्त वर्षों अर्थात वर्ष 2017 से 20 के लिए छह राज्यों की अटल मिशन योजनाओं को मंजूरी दे दी है। उन राज्यों में कर्नाटक, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और पुडुचेरी शामिल हैं। इन छह राज्यों में अमृत मिशन के अंतर्गत आने वाले 42 शहरों में 1432 करोड़ रुपए की केंद्रीय सहायता के साथ कुल दो करोड़ रुपए के निवेश को मंजूरी दी गई है। कर्नाटक में 2070 करोड़ रुपए, झारखंड में पाँच सौ छप्पन करोड़, हिमाचल प्रदेश में 115 करोड़, अरुणाचल प्रदेश में तिरपन करोड़, नागालैंड में 45 करोड़ और पुडुचेरी में 24 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। इस योजना के तहत सभी शहरी घरों को नलों के ज़रिए जलापूर्ति की व्यवस्था करने, जलापूर्ति को बढ़ाकर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 135 लीटर के मानक स्तर पर पहुँचाने, सीवरेज एवं निकासी के नेटवर्कों को बेहतर करने, गैर मोटर वाले परिवहन को बढ़ावा देने और पार्कों एवं हरित स्थलों के विकास पर ये राशि खर्च की जाएगी। नंबर फोर, पूरी दुनिया में 4 फरवरी 2017 को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया। साल 2017 में इस दिवस का मुख्य विषय है वी कैन आई कैन. ये दिवस विश्व कैंसर घोषणा के लक्ष्यों का समर्थन करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण संघ यूआईसीसी द्वारा स्थापित किया गया। यूआईसीसी की स्थापना 1933 में हुई थी तथा इसका मुख्यालय जेनेवा में है। अमेरिकन कैंसर सोसाइटी के अनुसार संपूर्ण विश्व में लगभग 8 मिलियन लोग प्रतिवर्ष कैंसर से मरते हैं। नंबर फाइव, 6 फरवरी 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा कि देश भर के मोबाइल धारकों की पहचान रजिस्टर करें और मोबाइल नंबर के साथ उनके आधार से जुड़ी जानकारियाँ भी जोड़ें। वहीं केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि एक साल के अंदर आधार कार्ड के आधार पर मोबाइल नंबर के के वाई सी को अनिवार्य बनाया जाएगा। पिछली सुनवाई के दौरान chief justice J S Khehar की अध्यक्षता वाली बेंच ने कहा था कि मोबाइल में सिम कार्य का उपयोग बैंकिंग कार्यों के लिए किया जा सकता है। कोर्ट ने कहा था कि ये एक अहम मसला है। अगर गलत पहचान पर मोबाइल नंबर पाने वाले लोग किसी के साथ पैसों की ठगी करते हैं तो उन्हें कैसे पकड़ा जाएगा। नंबर सिक्स, तमिलनाडु के राज्यपाल सी विद्यासागर राव ने 6 फरवरी 2017 को मुख्यमंत्री ओ पन्नीरसेल्वम का इस्तीफा मंजूर कर लिया। राज्यपाल ने पन्नीरसेल्वम को लिखे पत्र में मौजूदा मंत्री परिषद से वैकल्पिक व्यवस्था बनने तक कामकाज संभालने का अनुरोध किया है। पन्नीरसेल्वम ने शशिकला के लिए 5 फरवरी 2017 को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था। पार्टी ने शशिकला को विधायक दल का नेता चुन लिया था।
नंबर सेवन, केंद्र सरकार की ग्रामीण क्षेत्रों के लिए चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं की निगरानी के लिए एक सोशल रजिस्ट्री बनाई जा रही है। इसके लिए 2011 की सामाजिक, आर्थिक और जातिगत जनगणना यानी कि एसईसीसी का दायरा बढ़ाया जाएगा। सामाजिक, आर्थिक और जातिगत जनगणना में परिवार के स्तर पर निर्धनता से संबंधित मापदंडों को शामिल किया जाता है। सरकार गरीबी में रह रहे लोगों को लाभ पहुँचाने के लिए इसका इस्तेमाल बढ़ाना चाहती है। रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री ने पहले ही इस पर काम शुरू कर दिया है और ये इसे लेकर वर्ल्ड बैंक के साथ भी विचार विमर्श कर रही है। सोशल रजिस्ट्री सिस्टम से सामाजिक और आर्थिक लाभों में जालसाजी और दोहराव को कम करने के साथ ही लाभार्थियों के जीवन स्तर की निगरानी के लिए एक सिस्टम उपलब्ध कराना है। नंबर एट, कतर एयरलाइन ने 5 फरवरी 2017 को विश्व की सबसे लंबी वाणिज्यिक उड़ान दोहा से ऑकलैंड की शुरुआत की। Boeing triple seven two hundred L R ये अपनी मैराथन यात्रा यानी कि 14,535 किलोमीटर को 17 घंटे 20 मिनट में पूरा करेगा। 6 फरवरी को फ्लाइट के ऑकलैंड पहुँचने पर अंतर्राष्ट्रीय परंपरा के अनुसार उसका स्वागत पानी की बौछार से किया गया। पिछले साल अमीरात एयरलाइंस द्वारा शुरू की गई वाणिज्यिक उड़ान दुबई से ऑकलैंड विश्व की सबसे लंबी उड़ान सेवा थी, जिसकी दूरी 14,200 किलोमीटर थी। नंबर नाइन, वित्त मंत्री अरुण जेटली ने 3 फरवरी 2017 को नोटबंदी से संबंधित विनिर्दिष्ट बैंक नोट यानी कि दायित्वों को समाप्ति अध्यादेश 2016 की जगह लेने वाले विधेयक को लोकसभा में पेश किया, जिसमें 31 दिसंबर 2016 के बाद पुराने हजार और पाँच सौ रुपए के नोटों को रखने, उनका लेन देन करने या प्राप्त करने को प्रतिबंधित किया गया है। विधेयक में प्रावधान है कि कोई व्यक्ति 31 दिसंबर 2016 के नियत दिन के बाद से विनिर्दिष्ट बैंक नोट यानी 500 और हजार रुपए के पुराने नोटों को नहीं रखेगा, अंतरित या प्राप्त नहीं करेगा। विधेयक में इस धारा का उल्लंघन करने वालों पर दस हजार रुपए का जुर्माना या उल्लंघन करते हुए रखे गए विनिर्दिष्ट बैंक नोटों के अंकित मूल्य की रकम के पाँच गुना जो भी ज्यादा हो अदा करने का दंडनीय प्रावधान है। नोटबंदी की अधिसूचना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की धारा 26 दो के तहत जारी की गई विधेयक में ये उपबंध है कि भारत का कोई नागरिक अगर घोषणा करता है कि वो 9 नवंबर से 30 दिसंबर 2016 के बीच भारत से बाहर था और जो 8 नवंबर 2016 को या उससे पहले 500 और हजार रुपए के अमान्य किए गए नोट रखे हुए था, उसे अनुग्रह अवधि के भीतर ऐसी घोषणाओं या कथनों के साथ रिजर्व बैंक के कार्यालयों में या उसके द्वारा निर्धारित तरीकों से जमा करने का अधिकार होगा। विधेयक में अनुग्रह अवधि से आशय केंद्र सरकार द्वारा अधिसूचना के माध्यम से निर्दिष्ट उस अवधि से है जिसमें कानून के मुताबिक पुराने नोट जमा किए जा सकते हैं।